बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिफ्थ सेमेस्टर के course school community and teacher में आज हम एक नए टॉपिक को डिस्कस कर रहे हैं और हमारा आज का टॉपिक है टेक्नोलॉजी एंड एथिकल वैल्यूज़, यानी टेक्नोलॉजी जिसको हम पहले भी बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं और एथिकल वैल्यूज़ मतलब अखलाकी अकदार, वो अखलाकी अकदार जो स्पेसिफिक टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक हैं, हम उन पे आज बात करेंगे। सबसे पहले हम ये देख लेते हैं what is ethics of technology. Ethics in technology is a sub field of ethics addressing the ethical question specific to the technology age. यानी जो एथिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी हैं वो एक सब फील्ड है एथिक्स की, जिसमें हम किस चीज़ को डिस्कस करते हैं, स्पेसिफिक होते हैं टेक्नोलॉजी एज से मुतालिक, यानी कि जो टेक्नोलॉजी का दौर चल रहा है उससे मुतल्लिक जो अखलाकियात हैं हम उसको डिस्कस करते हैं। और ये एक सब फील्ड है अखलाकियात की, यानी कि बहुत सारी चीज़ों में बहुत सारी जगहों पर जो हमने ज़ाब्ता अखलाक को फॉलो करना है, उनमें से जो बातें हम टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक जिसको डिस्कस करेंगे वो एथिक्स ऑफ टेक्नोलॉजी कहलाएंगे। अब हम ये देखते हैं कि टेक्नोलॉजी के एथिक्स जो हैं वो उन उनसे मुतल्लिक हम कुछ और देखते हैं। Technology ethics are principles that can be used to govern technology including factors like risk management and individual rights. यानी टेक्नोलॉजी के जो एथिक्स हैं हम इंडिविजुअल राइट्स को भी इसमें डिस्कस करेंगे, जो इनफरादी जो हकूक़ हैं वो किस किस्म के हैं टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक, हम उसको डिस्कस करेंगे। They are basically used to understand and resolve moral issues. यानी ये किस लिए यूज़ होते हैं ज़्यादातर मोरल इश्यूज़ को रिजॉल्व करने के लिए। That have to do with the development and application of technology of different types, जो कि डिफरेंट टाइप की टेक्नोलॉजी की एप्लीकेशन से जो इश्यूज़ पैदा हो रहे हैं हम उनको रिजॉल्व करने के लिए जो एथिकल कोड बनाएंगे या ज़ाब्ता अखलाक जिसको हम फॉलो करेंगे वो इसमें शामिल होगा। अब चूँकि हम एजुकेशन के स्टूडेंट हैं और हम इस कोर्स को बीइंग ए बीएड स्टूडेंट पढ़ रहे हैं, तो हम बहुत सारी जो अखलाकी अकदार हैं हम उनको उस तरह से डिस्कस करेंगे जो एजुकेशन के रेफरेंस से होंगी। वैसे तो बहुत सारी एथिकल वैल्यूज़ हैं जो बिज़नेस से मुतल्लिक होंगी, मार्केटिंग से मुतल्लिक होंगी, बाकी चीज़ों से मुतल्लिक होंगी, लेकिन हम यहाँ पर उन बेसिक चीज़ों को डिस्कस करेंगे जो एजुकेशन से मुतल्लिका स्टूडेंट को जिनसे वास्ता पड़ता है या जो उस रेफरेंस में डिस्कस करने ज़रूरी हैं। अब यहाँ पर हम देखते हैं कि एथिकल इश्यूज़ क्या क्या हैं, जो इंफॉर्मेशन एज है उसमें क्या क्या एथिकल इश्यूज़ हैं जो फेस करने पड़ रहे हैं लोगों को। सबसे बड़ी जो पहली चीज़ है वो प्राइवेसी।
जो लोगों की प्राइवेसी है वो डिस्टर्ब हो सकती है और चूँकि जो फोर्सेस हैं बहुत सारी टेक्नोलॉजी की वो प्राइवेसी को डिस्टर्ब कर रही हैं और उसमें से एक क्या है? ग्रोथ ऑफ इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और उसमें इजाफ़ा हुआ है, उससे बहुत सारे लोगों की प्राइवेसी में ख़लल पड़ा है और बहुत सारी चीज़ें जो नेट पर मौजूद हैं, किसी भी किस्म की परमिशन के बगैर उनको ले लिया जाता है तो लोगों की प्राइवेसी डिस्टर्ब होती है। Privacy is the claim of individuals, groups or institutions to determine for themselves when, how and to what extent their information should be communicated to other. Privacy से मुतल्लिक से मुराद वो क्लेम है जो इंडिविजुअल्स या ग्रुप्स या कोई भी इंस्टीट्यूशंस करते हैं कि उनकी जो इंफॉर्मेशन है वो किस किस को और कब कब ट्रांसफ़र की जा सकती है या बताई जा सकती है। अक्सर हम साइट्स पर देखते हैं कि उसमें प्राइवेसी पॉलिसी जो है वो मौजूद होती है, उसकी बाकायदा टर्म्स एंड कंडीशंस होती हैं और सम टाइम अगर इस प्राइवेसी पॉलिसी को फॉलो ना किया जाए तो बहुत से एथिकल इश्यूज़ जो हैं वो पैदा हो जाते हैं जिनको हम टेक्नोलॉजी की एज में से पहले इंसान को उससे वास्ता नहीं पड़ रहा था। तो सबसे पहला जो इशू है वो तो प्राइवेसी है जिसको हमने अभी डिस्कस किया है। Second one is accuracy. Misinformation has a way of fooling up people's life, यानी कि मिस इन्फॉर्मेशन जो है टेक्नोलॉजी की एज में बहुत ज़्यादा तेज़ी से स्प्रेड हो सकती है। When the party with the inaccurate information has an advantage in power and authority, specially उस वक़्त जब जो मिस इन्फॉर्मेशन है वो फैलाने वाला पावर में भी हो और अथॉरिटी में भी हो और उसको पता हो कि जो इन्फॉर्मेशन वो फैलाएगा उससे उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकता, तो ये चीज़ भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी या टेक्नोलॉजी की वजह से एथिकल प्रॉब्लम पैदा करती है। And next is property. Property का मतलब है कि जो चीज़ एक शख्स की मलकियत है वो उसी शख्स की मलकियत रहे और कोई दूसरा उसके बग़ैर इजाज़त के उसको यूज़ ना करे। अब टेक्नोलॉजी के दौर में बहुत सारी रिसर्चेज़, बहुत सारे मटेरियल्स बग़ैर किसी की कंसेंट के अगर उठा लिए जाएं तो वो भी प्रॉपर्टी की जो राइट है उसके अगेंस्ट एथिकली वो उसके अगेंस्ट जाएगा। One of the most complex issue we face as a society is the question of intellectual property rights. जो ज़हीन लोगों के प्रॉपर्टी राइट्स हैं उसको डिस्टर्ब कर रही है टेक्नोलॉजी, क्योंकि बहुत इजीली हर चीज़ अवेलेबल है नेट पे, किसी का भी मटेरियल बहुत आसानी से उठाया जा सकता है, बहुत आसानी से उसको यूज़ किया जा सकता है अपनी इंफॉर्मेशन शो करते हुए। तो ये चीज़ें भी टेक्नोलॉजी की एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्टर्बेंस फैला फैला सकती हैं।
अब हम ये देखते हैं कि इंटरनेट एथिक्स क्या हैं। चूँकि हम स्टूडेंट हैं और हम नेट से मटेरियल लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें लेते हैं, इसलिए हम यहाँ पे इस टॉपिक को उस तरह से डिस्कस करेंगे जिन एथिकल वैल्यूज़ का सामना बीइंग ए स्टूडेंट करना पड़ सकता है और जिसको हम एज ए स्टूडेंट फेस करते हैं। अब इंटरनेट एथिक्स में क्या चीज़ें आ जाती हैं? It describes a code of conduct for the users of internet. जो इंटरनेट के यूज़र्स हैं उनके लिए एक कोड ऑफ कंडक्ट को बनाया जाए कि वो यूज़ करते वक्त किस किस तरह की सरगर्मियों को आ, करेंगे और किन किन सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। Organization that introduce new information system must first address legal and ethical issues related to technology. जो भी ऑर्गेनाइजेशन कोई नया इंफॉर्मेशन जो है वो इंट्रोड्यूस करवाए या सिस्टम इंट्रोड्यूस करवाए तो सबसे पहले उसको लीगल और एथिकल इश्यूज़ को डील करना चाहिए जो टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक हो सकते हैं। और ethical and moral issues associated with the internet क्या क्या हो सकते हैं? साइबर बुलिंग हो सकती है, provision of misleading information on website, यानी कि वेबसाइट पर कोई ऐसी इंफॉर्मेशन दे दी जाए जो मिसलीड कर रही हो, प्लेजरिज्म यानी चुरा लेना किसी का मटेरियल अपनी इंफॉर्मेशन शो करते हुए, किसी का रिसर्च वर्क या कुछ भी ऐसा बग़ैर किसी के कंसेंट के इसको चोरी कर लेना या वैसे एज सच कॉपी कर लेना। Use of photo editor to distort reality, photo editor को यूज़ करना जो रियलिटी के बिल्कुल ख़िलाफ़ हो। प्राइवेसी, किसी की प्राइवेसी को डिस्टर्ब करना। हैकिंग, हैक कर लेना, किसी भी तरह की साइट्स को हैक कर लेना या बाकी चीज़ें सब टेक्नोलॉजी के एथिकल इसके ख़िलाफ़ हैं। Inappropriate websites with illicit material, गलत किस्म के मटेरियल की इनअप्रोप्रिएट वेबसाइट्स को चलाना, तो वो सब चीज़ें जो हैं वो एथिकली दुरुस्त नहीं होंगी। ये टेक्नोलॉजी की चीज़ें हैं जिनको डील किया जाना ज़रूरी है अखलाकी पॉइंट ऑफ व्यू से। अब हम देखते हैं what is cyber bullying. Cyber bullying क्या है? यानी कि ये सब चीज़ें टेक्नोलॉजी से मुतल्लिक हैं जो अखलाकी तौर पर गलत हैं, लेकिन इनको डील किया जाना चाहिए। Electronic aggression, online rumours, online कोई अफवाहें फैला देना जो फ़ौरन फ़ौरन फैलती चली जाती हैं। आप देखें समटाइम टीवी पर या ये जो साइट्स हैं इंटरनेट की, उस पर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हम देखते हैं जो रूमर्स समटाइम बन जाती हैं। टीवी पर तो बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन नेट पे इस चीज़ का बहुत ज़्यादा है कि अफ़वाहें जब फैलती हैं तो फ़ौरन फ़ौरन आगे मुंतकिल होती रहती हैं। पोस्टिंग पिक्चर्स विदाउट कंसेंट, किसी की भी इजाज़त के बगैर पिक्चर को पोस्ट कर देना। हरासमेंट, हरासमेंट के लिए इसको इंटरनेट को यूज़ करना। प्लेजरिज्म, जैसा कि हमने पहले बात की कि हम उसको विदाउट परमिशन किसी का मटेरियल जो है वो यूज़ करें। यूज़र्स या students can download anything from the internet. जो स्टूडेंट हैं, जो यूज़र्स हैं, वो बहुत आसानी के साथ इंटरनेट से किसी भी चीज़ को डाउनलोड कर सकते हैं।
They can access and information data, copy paste it and use it as their own information. और समटाइम ऐसा हो सकता है कि किसी भी तरह की जो इन्फॉर्मेशन है वो जस्ट कॉपी पेस्ट की और अपनी इंफॉर्मेशन शो करके उसको यूज़ कर लिया। Research papers are available freely, research papers जो हैं वो फ्रीली अवेलेबल हैं और that are copied very easily, जिनको बहुत आसानी से कॉपी किया जा सकता है। वो सब चीज़ें एथिकल टेक्नोलॉजी के एथिकल वैल्यूज़ के ख़िलाफ़ हैं, जिसको आजकल जिससे सामना करना पड़ रहा है, जो आज से पहले जिससे सामना करना नहीं पड़ रहा था लोगों को। अब हैकिंग क्या है? Into bank accounts of online user, website hacking, computer hacking, password hacking, कुछ भी चुराया जा सकता है जो अखलाकी तौर पर गलत होगा और उसको अखलाकी तौर पर यूज़ नहीं किया जाना चाहिए। तो ये सब चीज़ें जो हैं वो इस वक्त टेक्नोलॉजी के हवाले से अखलाकी तौर पर इनका सामना करना पड़ रहा है। रेमेडीज़ क्या होंगी? अब ये सब कुछ हो ना, इसके लिए हमें क्या करना चाहिए ताकि ये जो एथिकल वैल्यूज़ हैं ये बरकरार रह सकें, किसी की प्राइवेसी डिस्टर्ब ना हो, किसी का मटेरियल प्लेजरिज्म के तौर पर इस्तेमाल ना किया जा सके, तो क्या करना चाहिए? Copyrights to avoid plagiarism, copyright के हकूक़ हासिल कर लेने चाहिए ताकि प्लेजरिज्म से बचा जा सके। मोर डेवलप्ड फिल्टरिंग सॉफ्टवेयर, ज़्यादा डेवलप्ड फिल्टरिंग सॉफ्टवेयर को इस्तेमाल किया जा सकता है। Acceptable use policy, acceptable use करने की एक्सेप्टेबल पॉलिसी होनी चाहिए। प्राइवेसी पॉलिसीज़ बनाई जानी चाहिए, यानी कि जो किसी की भी पर्सनल चीज़ों को किस तरह से इस्तेमाल किया जाएगा या किस हद तक वो उस तक ही रहेंगी। जैसे आप टेक्नोलॉजी के तहत जितनी भी सोशल जो मीडिया है इस्तेमाल करते हैं, उन सब पे आप देखिए कि प्राइवेसी पॉलिसी लागू होती है। वो आपको बताते हैं कि आपकी इन्फॉर्मेशन हम ख़ुद तक रखेंगे या दूसरों तक नहीं जाने देंगे। वो सब उनकी पॉलिसीज़ पहले से तय कर ली जाएँ तो ज़्यादा बेहतर है। सेंसरशिप ऑफ सर्टन वेबसाइट, जो मुख्तलिफ़ वेबसाइट है उस पर सेंसरशिप लगाई जाए कि कौन उसको देख सकेगा, कौन नहीं देख सकेगा। और कोई अगर गलत किस्म की वेबसाइट जो है वो लॉन्च की जाती हैं तो पहले से उस पर सेंसर लगा हुआ हो कि जो उसको नहीं देखना चाहता या कौन इसको ओपन कर सकेगा, कौन नहीं कर सकेगा। ये सब एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से इसका अरेंजमेंट्स होने चाहिए। अब सेल फ़ोन जो है सिंपल टेक्नोलॉजी की एक मिसाल है, लेकिन इसका भी बहुत सारे एथिकल वैल्यूज़ इससे भी कंसर्न हैं। Inappropriate cell phone usage may include texting while driving. अब ये देखिए एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी बात गलत है कि ड्राइविंग के दौरान टेक्स्ट किए जाएं या फ़ोन का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाए, तो ये भी एथिकल पॉइंट ऑफ व्यू से गलत बात है। इनवेडिंग अदर्स प्राइवेसी, दूसरों की प्राइवेसी को डिस्टर्ब करना, बुलिंग, किसी को तंग करना, सेल फ़ोन्स के ज़रिए harassment from wrong from wrong numbers wrong numbers के ज़रिए लोगों को तंग करना या फ्रॉड्स ये तो एक बहुत कॉमन फिनोमेना है आजकल। आप देखें कैसे मैसेज आते हैं और उन मैसेजेस के नाम पर किस तरह फ्रॉड होते हैं और मिसलीडिंग डीलर्स लोगों को धोखाधड़ी से उनके पैसे जो हैं अगर सादा लो लोग हैं तो वो अपने पैसे गंवा सकते हैं इस तरह के फ्रॉड जो हैं। स्प्रेडिंग रूमर्स अफवाहों को फैला देना इस टेलीफोन्स के ज़रिए से। तो बहुत सारी ऐसी एथिकल चीज़ें हैं, ठीक है, ये तो कुछ इश्यूज़ थे और उनकी जो रेमेडीज़ थी हमने डिस्कस की हैं। याद रखिए टेक्नोलॉजी सिर्फ एक एजुकेशन तक महदूद नहीं है। टेक्नोलॉजी ने तो बहुत जगहों पे कदम जमा दिए हैं, बिज़नेस में, कॉमर्स में, ट्रेड में, हर जगह पे। तो हमारा मकसद हर जगह की एथिकल वैल्यूज़ को डिस्कस करना बहुत लॉन्ग एक टॉपिक होगा। तो हम उन चीज़ों को बेसिकली डिस्कस किया है जो हम एजुकेशन की फ़ील्ड से, यानी कि हम एजुकेशन से मुतल्लिका जो लोग होंगे वो क्या करेंगे, वो इंटरनेट से मटेरियल लेंगे, तो उससे मुतल्लिका जो एथिकल इश्यूज़ हैं उनको हमने डिस्कस किया, या प्लेजरिज्म से मुतल्लिका जो इश्यूज़ हैं वो हो सकते हैं उनको हमने डिस्कस किया। प्राइवेसी जो पॉलिसी है वो तकरीबन जितने भी लोग हैं एजुकेशन से मुतल्लिका भी सोशल मीडिया फोरम को इस्तेमाल करते हैं तो प्राइवेसी पॉलिसी का उनको पता होना चाहिए या उससे उससे किस तरह वो डील करेंगे। तो ये सब चीज़ें जो हैं टेक्नोलॉजी के एथिकल वैल्यूज़ में शामिल हैं कि क्या क्या चीज़ें अखलाकी तौर पर हमें जो हैं ध्यान में रखनी चाहिए और किन किन इश्यूज़ का हमें सामना है एथिकल वैल्यूज़ के हिसाब से जो स्पेसिफ़िक हैं टेक्नोलॉजी के रेफरेंस में। तो एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक्स हम ये भी कह सकते हैं, technology also brought some drawbacks with it. Workers are being treated as merely means of production only, कि इंसानों को मशीन बना दिया है टेक्नोलॉजी ने। एथिकल ये भी ए, ए, बात गलत है कि इंसानों को इंसानों की तरह डील नहीं किया जा रहा। जितनी तेज़ी से टेक्नोलॉजी ने तरक्की की है, जो इंसान है वो सिर्फ मीन ऑफ प्रोडक्शन के तौर पर ट्रीट किए जा रहे हैं। जो वर्कर्स हैं उनको सिर्फ एक प्रोडक्शन का जो ज़रिया है उसके तौर पर डील करें, क्योंकि मशीनों ने, टेक्नोलॉजी ने इतना ज़्यादा अपना रोल प्ले कर लिया है इस सदी में कि इंसानों की जगह भी मशीनों ने ले ली है। तो इस वजह से बहुत सारे एथिकल जो इश्यूज़ हैं उनका सामना करना पड़ रहा है। तो कुछ उनमें से इश्यूज़ को हमने डिस्कस किया, उसकी रेमेडीज़ को डिस्कस किया और उनसे मुतल्लिका दीगर बातों को डिस्कस किया। उम्मीद है कि इस टॉपिक से मुतल्लिका कुछ इन्फॉर्मेशन जो है वो आपके इल्म में आ गई होंगी और हम इसको इसी लाइंस पे मज़ीद इन्फॉर्मेशन भी नेट से ले सकते हैं। और आपकी ये जो इन्फॉर्मेशन है ये भी इंटरनेट से मुख्तलिफ़ साइट्स से ली गई हैं और आप इससे मुतल्लिका मुख्तलिफ़ मटेरियल मुख्तलिफ़ साइट से सर्च करके अपने रीडिंग मटेरियल के तौर पर उसको कर सकते हैं कलेक्ट और मज़ीद रीडिंग भी इस टॉपिक से मुतल्लिक कर सकते हैं। Okay, thanks for listening.